Students, आज हम सीखेंगे the poem the laburnum top, जिसके पोएट हैं टेड हगिस। फर्स्ट स्टैंजा है students, the laburnum top is silent, quite still in the afternoon yellow September sunlight. जो लेबरनम नाम का जो वृक्ष है, लेबरनम को हिंदी में अमलतास का पेड़ कहते हैं स्टूडेंट्स। और अमलतास का जो पेड़ है वो एक बताया जाता है कि एक जहरीला पौधा होता है। इज़ साइलेंट, साइलेंट मीन शांत है, क्विट स्टिल और स्थिर है, एकदम से स्थिर है, कोई हलचल नहीं है उसमें। इन द आफ्टरनून, दोपहर बाद का समय है, येलो सितंबर सनलाइट, और जो सूर्य की रोशनी है वो सितंबर के महीने की है। येलो क्योंकि सब कुछ कैसा दिखाई दे रहा है, येलो इस दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों कहा गया येलो दिखाई दे रहा है? जो सनलाइट है वो भी येलो है क्योंकि जो सनसेट का टाइम जो है वो आगे बढ़ता जा रहा है। उसके साथ साथ जो ट्री है उसके जो लीव्स हैं वो भी येलो हैं। तो ए फ्यू लीव्स येलोइंग, और जो उसके पत्ते हैं वो येलोइंग हैं, पीले हैं। ऑल इट्स सीड्स फॉलन, और सभी जो बीज हैं वो गिर गए हैं। नेक्स्ट स्टैंजा है students, till the goldfinch comes with a twitching chirp, तभी एक गोल्डफिंच नाम का पक्षी आता है चर्पिंग करते हुए, चहचहाते हुए। A suddenness startlement at a branch end, और तभी एक भयानक आवाज़ जो है वो उत्पन्न होती है ब्रांच एंड, शाखा के अंत से, जहाँ से वो एंटर हो रहा है वहाँ से, क्योंकि वो चहचहाता हुआ उस पेड़ में जो लेबरनम टॉप नाम का जो ट्री है उसके अंदर एंटर हो रहा है। Then sleek as a lizard, sleek होता है चमकीला, एज ए लिजार्ड, लिजार्ड होती है छिपकली। आपने देखा होगा छिपकली की जो स्किन है ऊपर की ब्राइटनेस होती है उसमें, तो इस तरह से then sleek as a lizard, चमकीला छिपकली की तरह। एंड अलर्ट, अलर्ट होता है वो अपने आप में अलर्ट है। एंड अब्रप्ट, और आकस्मिक रूप से एकदम से वो एंटर हुआ है पेड़ में। सी एंटर्स द थिकनेस, और वो जो पेड़ की गहराई है उसके अंदर एंटर होता है। एंड ए मशीन स्टार्टअप्स, और एक जैसे कि मशीन स्टार्ट होती है उस तरह से वो चहचहाना, चहचहाट जो है शुरू होती है। ऑफ चिटरिंग, चिटरिंग मीन चहचहाट। एंड ट्रेमर ऑफ विंग्स, पंखों की फड़फड़ाहट। And trilling, trillings the whole tree trembles and thrills, और पूरा पेड़ जो है कंपायमान हो जाता है, रोमांचित हो जाता है। नेक्स्ट स्टैंजा है students, it is the engine of her family.
ये उसके पेड़ जो परिवार है उसका क्या है, इंजन है। अब ये यू, ये क्या क्यों कहा गया है कि जो गोल्डफिंच नाम का जो बर्ड है वो जैसे ही पेड़ में आया है तो उसने जो घोंसला वहाँ बना रखा है और वहाँ जो उसके बच्चे हैं छोटे-छोटे, तो वो भी एकदम से चहचहाना शुरू करते हैं क्योंकि वो उनके लिए भोजन लेके आया है। She stokes it full, she stokes it full का मतलब यही है कि जैसे ही वो बच्चों के पास आता है उनको दाना खिलाता है, then flirts out to a branch end, और एकदम से वो जो शाखा के बाहर की तरफ है वहाँ वापस आता है। Showing her barred face identity mask, अपने धारीदार, बार्ड फेस मीन होता है धारीदार, आइडेंटिटी मास्क वो उसकी पहचान है कि उसकी जो चेहरे है उस पर धारियाँ हैं, उसको दिखाते हुए, क्योंकि वो अब शाखा के बाहर की तरफ, पहले वो पेड़ के अंदर गया था एकदम से अपने जो छोटे-छोटे उसके चूजे थे उनको उसने फीडअप किया, जो भी उसके पास भोजन था वो खिलाया, तो जो चहचहाट थी उन बच्चों की वो भी चर्पिंग कर रहे थे, तो एकदम से पेड़ जो है गोल्डफिंच नाम के पक्षी और उनके चूजों की जो चहचहाट थी उससे एकदम से थ्रिल रोमांचित हो गया और उसमें एक साउंड जो है वो उत्पन्न हो गई। Then with eerie delicate whistle chirps whispering, और एक भयानक जो आवाज़ है सीटी की, चहचहाने की, फुसफुसाहट की, वो एकदम से पेड़ में हमें सुनाई देती है भयानक आवाज़ की तरह। सी लॉन्चेज अवे, और वो वहाँ से उड़ जाता है टूवर्ड्स the infinite. Infinite का मीन यहाँ स्टूडेंट्स आकाश है। अब आकाश जो है, स्काई जिसे हम कहते हैं, वो इनफाइनाइट है। अनंत तक की उड़ान के लिए यहाँ बताया गया कि वो कहाँ जा रहा है, वहाँ से वो उड़ जाता है। And the laburnum subside to empty, और जो लेबरनम जो ट्री है वो एकदम से फिर दोबारा खाली हो जाता है। इसका मतलब है कि जो चहचहाट है वो फिर दोबारा से ख़त्म हो जाती है। तो ये आपके लिए पोएम का एक्सप्लेनेशन था। अब हम स्टूडेंट सीखेंगे जो पोएम है आपकी the laburnum top और पोएट इसके टेड हगीज, इसमें कौन कौन से पोएटिक डिवाइस यूज हुए हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए, स्लिक एज ए लिजार्ड, मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर एज या लाइक आता है वहाँ सिमिल पोएटिक डिवाइस यूज होता है। तो एज आया है यहाँ इस लाइन में, तो इसलिए यहाँ सिमिल पोएटिक डिवाइस यूज होगा। उसके बाद September sunlight and alert and abrupt, तो आप देखेंगे एस सितंबर और सनलाइट में एस से वर्ड स्टार्ट हुए हैं और एंड अलर्ट एब्रप्ट ये जो है ए ए इन में आया हुआ है, तो इसलिए आगे देखिए tree trembles, whistle chirp, whispering, तो ये जो वर्ड्स हैं स्टूडेंट्स ये जो वर्ड हैं एक ही लेटर से स्टार्ट हुए हैं और ये पहचान है एलिट्रेशन की। तो ये ध्यान रखना आपने कि यहाँ इन जो ये लिखे गए हैं September sunlight and alert and abrupt, tree trembles, whistle chirp whispering, इनमें एलिट्रेशन पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। नेक्स्ट है students, a machine startups, it is the engine of her family, her barred face identity mask, इनमें मेटाफर पोएटिक डिवाइस है। नेक्स्ट है students, the whole tree trembles and thrills, इसमें पर्सोनिफिकेशन है कि यहाँ बताया गया कि पेड़ जो है वो कंपायमान हो गया है। तो पेड़, ये जो फीलिंग है कांपने वाली, वो कौन महसूस करते हैं, ह्यूमन बींग्स या एनिमल्स। तो इसलिए यहाँ इनको कंपेयर किया गया है ह्यूमन बींग्स या एनिमल से, तो इसलिए यहाँ पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है। अब हम स्टूडेंट्स कुछ questions, very short answer question सीखेंगे रिलेटेड टू पोइट्री एक्सट्रैक्ट, और ये बेहद ज़रूरी है क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं लेक ऑफ नॉलेज, जो स्टेंजा आपका आता है एग्ज़ाम में, वहाँ क्या करते हैं वो स्टेंजा की लाइन वहाँ लिखना शुरू कर देते हैं जो कि गलत हो जाता है। हमें उसको एक्सप्लेन करना होता है जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो कोशिश मैंने यहाँ की है कि आपके उन क्वेश्चंस या उन फ्रेजेस या उन वर्ड्स जो कि पोएम से आप क्वेश्चन के रूप में आपसे पूछे जाते हैं, उनका आप स्टिक जवाब दे सकें। और मुझे पूरा विश्वास है कि आप इन क्वेश्चंस को पढ़ेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप बड़े आसानी से अपने क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। तो आइए सीखते हैं। First question is, which characteristic of the laburnum tree has been described in the poem. तो लेबरनम ट्री की जो स्टूडेंट्स विशेषताएं हैं इस पोएम में क्या शो की गई हैं। Laburnum tree's top is leafless and so is depicted as being absolutely silent, quiet and lifeless. तो जैसे कि यहाँ हमने इस पोएम में पढ़ा कि ऑटोमन सीजन रहा स्टूडेंट्स, इसलिए ज़्यादातर जो पत्ते हैं इस पेड़ के, लेबरनम ट्री जो है वो सब क्या है, पत्ते येलो होने के कारण गिर गए हैं, पतझड़ का मौसम जिसे हम कहते हैं ऑटोमन। तो इसलिए जो पेड़ है वो शांत है, एकदम से स्थिर है और ऐसा लग रहा है कि जैसे उसमें जीवन ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है students, what has been indicated by the yellow September sunlight. तो इसका आंसर है स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टू का, autumn season when the entire nature is yellowing, the trees are shedding their leaves.
तो ऑटोमन सीजन में स्टूडेंट्स जो पूरी जो प्रकृति है वो येलोइंग होती है और जो पेड़ है उसके सारे जो पत्ते हैं वो भी कैसे हो गए हैं, मुरझाए हुए हो गए हैं, बासी हो गए हैं, येलो हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है students, describe the effect of season on laburnum tree. के जो सीजन है उसका लेबरनम ट्री पर क्या इफेक्ट है। तो since it it's autumn season the leaves of the tree have turned yellow and the seeds have fallen. तो जो ऑटोमन सीजन है उसकी वजह से जो पेड़ है उसके पत्ते पीले हो गए हैं और उसके सारे बीज जो हैं गिर गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है students, whose arrival makes this life tree alive how. तो ये पूछा गया है कि किसके आने से जो पेड़ है वो जो ऐसा लग रहा था कि लाइफलेस ट्री है वो जिंदा हो जाता है, कैसे। The arrival of the goldfinch, जो गोल्डफिंच नाम का जो पक्षी है, on this lifeless trees make it suddenly alive with its chirpings and singing. और एकदम से वो चहचहाता हुआ जब उसके अंदर आता है तो पेड़ को वो जीवित कर देता है अपनी चहचहाट से और अपने गाने से। क्वेश्चन नंबर फाइव है students, which simile has been used here to describe the alertness of the goldfinch. The simile of a lizard. Simile में स्टूडेंट्स उपमा से रिलेटेड है कि किससे उपमा की गई है, किससे उसकी तुलना की गई है। The simile of a lizard has been used here to show the alertness as well as the camouflaging of the bird among the yellow leaves of the tree. The little yellow bird, it found a safe place from the predators. तो यहाँ लिजार्ड के रूप में उसकी तुलना की गई है और उसकी जो अलर्टनेस है पक्षी की लिजार्ड की तरह है और वो पीले पत्तों के बीच में से वो अंदर जाकर सुरक्षित जो स्थान है उसको वहाँ खोजता है। नेक्स्ट है students question number six, explain the phrase the machine startups. तो यहाँ मशीन स्टार्टअप्स का मतलब क्या है? The poet has used the image of the machine starting up to depict the chirping of the excited chicks whenever the goldfinch return with food for them. तो यहाँ मशीन स्टार्टअप्स का मतलब है स्टूडेंट्स कि जैसे ही जो गोल्डफिंच नाम का जो पक्षी है अपने जो चूजे हैं, चिक्स हैं, उनके पास जाता है, तो जो वो चहचहाट से जो पूरा जो पेड़ है वो मशीन की तरह एकदम से स्टार्ट हो जाता है, जैसे कि मशीन की आवाज़ होती है उस तरह की आवाज़ पेड़ से आने लग जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है students, which words have been used by the poet to describe the sudden startlement on the laburnum tree. तो यहाँ कौन कौन से वर्ड यूज हुए हैं पोएम में स्टूडेंट्स?
जो कि पोएट ने दिखाए हैं कि एकदम से सडन स्टार्टलमेंट जो LABURNUM ट्री में हुई है, तो वह chittering, tremor of wings and trillings. Question number eight है students, what has goldfinch been compare to and why? Goldfinch को किससे कंपेयर किया गया और क्यों? कंपेयर टू लिजार्ड, लिजार्ड से कंपेयर किया गया because its movement is quick and alert while trying to find a way to the nest. और वो अपने घोंसले तक जाने का जो रास्ता वो देख रहा था बड़ी तेज़ी से और बड़ा ही सावधानी से वो अपने घोंसले तक पहुँचने का प्रयास कर रहा था। क्वेश्चन नंबर नाइन है students, what has caused the whole tree to tremble? पूरे पेड़ के कांपने का क्या कारण है? The music of the goldfinch and her family echoes in the atmosphere and because of the sudden movement of the bird the tree appears to be trembling. तो जो गोल्डफिंच नाम का पक्षी है स्टूडेंट्स, उसकी और उसके फैमिली की जो इको है, जो चर्पिंग है, उससे जो पूरा एटमॉस्फेयर है पेड़ का वो एकदम से जो कंपायमान हो गया है, इसलिए यहाँ कहा गया है the whole tree to tremble. Next students, question number ten, what is the engine of the family? तो वो गोल्ड फिंच नाम का जो बर्ड है वही इंजन ऑफ द फैमिली है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है students, what does the bird do at the branch end? The bird jump upon a branch end and show her black mark face. Question number twelve है students, why is the chirping of the goldfinch eerie? Eerie mean होता है स्टूडेंट्स टेरिबल, भयानक, कि जो चर्पिंग है गोल्डफिंच की वो भयानक क्यों हो गई है? जिसे देखिए स्टूडेंट्स यहाँ ये भी बोला जाता है बिजारे एंड मिस्टीरियस, तो ये याद रखिएगा कि ये भी पूछा जाता है कई बार, ये जो मैंने इन्वर्टेड कोमाज में लिख रखा है। तो इसका आंसर है students, because mysterious just as it's it appear appeared suddenly out of nowhere and dead tree come to alive. तो स्टूडेंट्स इसे बिजार एंड मिस्टीरियस इसलिए कहा गया कि जैसे वो पेड़ में एंटर करता है तो जो लाइफलेस uh, जो ट्री हमें लग रहा है वो एकदम से अलाइव हो जाता है। When it's flies away leaving behind a strange silence. Question number thirteen students, what is the meaning of she stocks it full? The goldfinch has perhaps brought food to feed its young ones which has filled her family with excitement and energy. तो स्टूडेंट्स यहाँ बताया गया है कि गोल्डफिंच नाम का जो पक्षी है वो शायद अपने जो चिक्स हैं उनके लिए फूड लेके आया है और जिससे कि उसकी जो चिक्स हैं, चूज़े हैं, उनके अंदर एक्साइटमेंट है, एनर्जी है। और आपने भी कभी ऐसा देखा होगा कि कोई पक्षी अपने जब चूज़ों के लिए फूड लेकर आता है तो वो भी चहचहाना शुरू कर देते हैं, अपनी चोंच को नेस्ट से बाहर निकाल लेते हैं, मुंह को खोल लेते हैं और वो जो उनका पेरेंट्स हैं वो उसके मुंह में दाना डालते हैं। अगर आपने भी ऐसा फील किया होगा तो इसी तरह का ये यहाँ बताने की कोशिश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है students, question number 14, what laburnum is called in Hindi language. तो हिंदी लैंग्वेज में लेबरनम को अमलतास कहते हैं स्टूडेंट्स, ये एक पॉइजन ट्री होता है। क्वेश्चन नंबर 15 है students, what does the bird do after stalking the tree? The birds flutters away to the end of the branch. और जैसे ही वो अपने, अ, यहाँ स्टॉकिंग जो यूज किया गया है स्टूडेंट्स के पूरा पेड़ जो है वो कंपायमान हो गया है, या यूँ कह लीजिए कि उसने अपने बच्चों को जो फीडिंग करवा दी है तो वो ब्रांच से बाहर आ जाता है और अपने जो बार्ड फेस है उसको दिखाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है students, question number 16, what is the meaning of short loud sounds in the poem. तो उसका मतलब है स्टूडेंट्स, आंसर है ट्रिलिंग्स। तो स्टूडेंट्स ये आपकी पोएम है, अ, जिसमें आपको poetic device, very short answer question और पोएम को एक्सप्लेन करके बताया गया है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आई होगी और मुझे विश्वास है कि एग्ज़ाम में आप अच्छे से इसे करेंगे। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स, अ, वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों को इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके दोस्त भी इसका लाभ उठा सकें और वीडियो को बनाने का जो मकसद है वो पूरा हो सके। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स मेरा मैसेज कि मेडिटेशन आप किया कीजिए। मेडिटेशन वैसे ही है हमारी लाइफ में जैसे कि हमारी लाइफ में फूड, जितना ज़रूरी फूड है उतना ही ज़रूरी मेडिटेशन है, क्योंकि मेडिटेशन हमारी बहुत सी प्रॉब्लम्स को सोल्व करने में हमारी हेल्प करता है। यूनिवर्सल हार्मोनी को हम फील कर पाते हैं और एक एनर्जी जो है स्टूडेंट्स वो हम फील करते हैं। तो अपने जीवन में इसे अपनाइए। मेडिटेशन हम कहीं भी किसी भी पीसफुल स्थान पर किसी भी पोजीशन में बैठ के कर सकते हैं। तो ये रिक्वेस्ट है मेरी कि आप मेडिटेशन किया कीजिए और नई वीडियो के में फिर आपसे मुलाकात होगी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।